आज एक नहीं, आपके फायदे की तीन तीन जानकारियां दी जाएंगी। सब चाहते हैं कि उनके गाल गुलाबी हों, आप भी चाहती होंगी, साथ ही आप फेशियल भी ज़रूर करवाती होंगी, लेकिन इससे जुड़ी बेहद ज़रूरी जानकारी आपके पास नहीं है। आप दुपट्टा भी ज़रूर पहनती होंगी, लेकिन आपको उससे जुड़ी बहुत खास बात बताऊंगी। आज आपको बताऊंगी कि राशि के हिसाब से कौन सा फेशियल आप पर फिट होगा, आपकी स्किन के लिए अच्छा रहेगा। वो फेशियल करके आप भी देखेंगे कि कितना फ़र्क दिखता है। साथ ही आपको गाल को लाल और गुलाबी बनाने का तरीका भी बताया जाएगा। लाल गाल कैसे आपकी किस्मत बदल सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी और आपको दुपट्टे का लेटेस्ट डिज़ाइन भी दिखाऊंगी। आपको किस्मत वाला दुपट्टा भी दिखाया जाएगा। आइए आपको आज का पहला महा उपाय क्या है ये बता देती हूँ। क्या समाज में मान सम्मान घट रहा है आपका? कबूतरों को चावल डालें, बाजरा शुक्रवार को खरीदें और शनिवार से डालना शुरू कर दें। धीरे धीरे आपको ज़िंदगी में अंतर दिखने लगेगा। कोई आपको कहता होगा कि चेहरे पर आप चंदन लगा लीजिए, कोई कहता होगा कि चेहरे पर खीरा लगा लीजिए और कोई कहता होगा कि पपीता और अमरूद लगा लीजिए, कोई कहता होगा चेहरे पर मुल्तानी मिट्टी लगा लीजिए और आप कंफ्यूज हैं। ये तो होना ही है, लेकिन आज मैं आपको आपकी इस प्रॉब्लम को एकदम ख़त्म कर देती हूँ। पहले मैं आपको आपकी राशि के हिसाब से चेहरे पर क्या लगाना चाहिए बता रही हूँ और फिर और भी काम की बात करेंगे। एरीज यानी कि मेष राशि के लोग सफ़ेद चंदन का लेप चेहरे पर लगाएं और नहाने के पानी में भी डाल सकते हैं। टॉरस यानी कि वृषभ राशि वाले लोग चेहरे पर दूध और बेसन का पेस्ट बनाकर लगाएं। जेमिनाइज मिथुन राशि वाले लोग खीरे के स्लाइसेस काट कर, क्योंकि बुध है ना आपका ग्रह, इसको घिस कर चेहरे पर कुछ देर के लिए लगाएं। इसको डेली डेली आपको करना है। कैंसर यानी कि कर्क राशि वाले लोग नहाने के जल में रोज़ वाटर डालें और चेहरे पर भी गुलाब जल लगाएं। लियो सिंह राशि वाले लोग पपीते को मैश करके चेहरे पर लगाएं। वर्गो कन्या राशि वाले लोग चेहरे पर अमरूद को मैश करके लगाएं। तुला राशि वाले लोग लिब्रन्स चेहरे पर कोकोनट वाटर लगाइए, आप कोकोनट मिल्क या कोकोनट ऑयल भी लगा सकते हैं। स्कॉर्पियंस वृश्चिक राशि वाले लोग आलू के स्लाइस कर कर चेहरे पर रखें। सैजिटेरियस आप नीम के पत्तों का पेस्ट बनाकर चेहरे पर लगाइए। कैप्रिकॉर्न्स आप मकर राशि वाले लोग चेहरे पर दही लगाइए। एक्वेरियस कुंभ राशि वाले लोग आप रोज वाटर और कॉर्नफ्लावर जिसको हम बोलते हैं मक्के का आटा, इसको चेहरे पे लगाइए। पाइसीज आप चेहरे पर शहद लगाइए। आगे बढ़ने से पहले आज का दूसरा महा उपाय क्या है आपको बता देती हूँ। क्या हमेशा टेंशन में रहते हैं आप? डॉक्टर को दिखाने के साथ साथ आप ये उपाय भी कर सकते हैं। आपको रात में सोने से पहले घी में तर किया हुआ कपूर जला देना है, इससे तनाव मुक्ति होगी और गहरी नींद आएगी।
अच्छा, मुझे एक बात बताइए, आपके गालों का रंग क्या है? लाल है, गुलाबी है, पीला है, गेहुआ है? आपको शायद पता नहीं होगा, आपके गालों का कलर आपका हर राज खोल देता है। अगर आपको किसी के बारे में पता करना है तो उसके गालों का रंग देख लीजिए और फिर जो मैं बता रही हूँ उसे ध्यान से कीजिएगा, सामने वाले का एक एक राज खुल जाएगा। गालों का रंग लाल हो तो जिन लोगों के गालों का रंग लाल होता है वो थोड़े से गुस्से वाले होते हैं, छोटी-छोटी बातों में इन्हें गुस्सा आ जाता है। ये लोग साहसी लेकिन तुरंत उत्तेजित यानी कि एग्रेसिव हो जाते हैं। गालों का रंग गुलाबी होता है, जिन लोगों के गालों का रंग पिंकिश टोन में होता है, गुलाबी गुलाबी दिखाई देता है, ऐसे लोग जो हैं ये संतुलित होते हैं, किसी भी स्थिति में खुद को बहुत अच्छे से सेट कर लेते हैं, हर काम को अपनी तरह से करना पसंद करते हैं। इन लोगों को जीवन में कई उपलब्धियां हासिल होती हैं। अब जिनके गालों का रंग पेल होता है, पीलापन में होता है, गाल बिल्कुल पीले होते हैं, ये बीमारी का प्रतीक है। ऐसे लोगों में शक्ति की कमी पाई जाती है, ये लोग डरे हुए होते हैं, एनर्जी भी इनमें कम होती है। इसी तरह गालों का रंग गेहुआ हो तो अधिकांश लोगों के गालों का रंग गेहुआ होता है, तो ऐसे गाल वाले लोग जो हैं सामान्य ही होते हैं, मुश्किल वक्त में आसानी से खुद को ढाल सकते हैं। इन्हें मेहनत के कई दूसरे बड़े काम करने भी हासिल होते हैं। अगर गाल भरे हुए हैं तो ऐसे लोग जिनके गाल अधिक होते हैं और भरे हुए होते हैं, मोटे शरीर वाले होते हैं, ये भोगी, समृद्ध, विलासी होते हैं। इनका मानसिक विकास शरीर की अपेक्षा थोड़ा कम होता है। अगर गाल बिल्कुल नॉर्मल हो, बिल्कुल नॉर्मल होना, ज़्यादा बाहर ना ज़्यादा अंदर, चिकने और चमकदार हो तो इंसान शारीरिक और मानसिक रूप से मजबूत होता है। इन लोगों में आकर्षण अधिक होता है, ये व्यवहार में बहुत अच्छे होते हैं। जिनके गाल बिल्कुल सूखे गाल हों, ड्राई गाल हों, ऐसे लोग जो हैं ये रूखे होते हैं, वो उल्टा सीधा खाते हैं, मानसिक चिंता और दुख दोनों इनको घेरे रहते हैं। ऐसे लोग गुस्सैल, चिड़चिड़े और जीवन में कई बार असफल भी होते हैं। गुलाबी और नॉर्मल गाल है, मोटे मोटे नहीं, गुलाबी और नॉर्मल हैं, तो हर प्रकार के गाल अगर भरे हुए नहीं, हल्के हल्के भरे हुए हैं और गुलाबी हैं, चिकने हैं, तो ऐसे गाल वाले लोग सौंदर्य में भरपूर होते हैं, सहनशील होते हैं, चतुराई वाले होते हैं, मेहनत और उदारता इनमें होती है, आकर्षण और समृद्धि सब कुछ इन लोगों में होता है। अगर गालों का रंग सफ़ेद हो, बिल्कुल वाइटिशपन में गाल हो, पिंकिश नहीं हो, वाइटिश हो, तो उनके साथ सेहत की दिक्कतें चलती रहती हैं, इन्हें निराशा रहती है और ये लोग आलसी भी हो सकते हैं। इन लोगों में सब निश्चित होने की भावना होती है, ये हर काम को अपने ही ढंग से करना पसंद करते हैं। अब आज के तीसरे महा उपाय की बारी है। क्या घर में कलह रहता है? घर के पूजा स्थान पर घी का दीपक जलाएं, कपूर और अष्टगंध की सुगंध प्रतिदिन घर में फैलाएं।
दुपट्टे पर गाने तो बहुत सारे सुने हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि कौन सा दुपट्टा आपकी किस्मत बदल सकता है? अगर नहीं सोचा तो आज सोचिए। वैसे तो आपको ड्रेस के हिसाब से ही दुपट्टे का कलर डिज़ाइन चूज़ करना चाहिए, लेकिन आप राशि के हिसाब से भी दुपट्टे का लकी कलर तय कर सकती हैं और आपके ये बहुत काम आएगा। मेष राशि के लोग ब्राउन और खाकी रंग का दुपट्टा लेंगे तो इनकी इनकी पावर बढ़ेगी। वृषभ राशि वाले लोग पिंक, क्रीम और सफ़ेद दुपट्टा लेंगे तो इनकी ब्यूटी इन्हेंस होगी। मिथुन राशि वाले लोग बैंगनी, पर्पलिश कलर का, वाइन कलर का दुपट्टा लेंगे तो इनके लिए फेवरेबल होगा। कर्क राशि वाले लोग ग्रीन या येलो दुपट्टा लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। ये सिल्वर दुपट्टा भी इनके लिए बहुत फेवरेबल है। सिंह राशि के लोग पीले रंग का या गोल्डन कलर का दुपट्टा लें तो बहुत अच्छा है। कन्या राशि के लोग पीच पीच कलर का, लाइट ब्लू या फिर लाइट पिंक कलर का दुपट्टा इनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तुला राशि के लोग लाल रंग का दुपट्टा लेंगे या फिर ब्राइट सिल्वर एम्ब्रॉयडरी वाला या जरी वाला या गोटे वाला दुपट्टा लेंगे तो बहुत फेवरेबल रहेगा। वृश्चिक राशि के लोग बैंगनी, मरून, लाल रंग का या गोल्डन जरी वाला दुपट्टा इनके लिए बड़ा फेवरेबल रहेगा। धनु राशि के लोग ऑरेंजिश, केसरी, पीले रंग का दुपट्टा आपकी किस्मत बदलेगा। मकर राशि के लोग ब्लू या प्रिंटेड ब्लू टोन्स के दुपट्टे आपके लिए फेवरेबल रहेंगे। कुंभ राशि के लोग ग्रे या फिर हरे रंग के दुपट्टे पहनेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और मीन राशि के लोग वाइट, गोल्डन या फिर बिल्कुल लाइट बेज कलर के दुपट्टे आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे। भाई दुपट्टे की बात हो ही रही है तो चलिए आपको लेटेस्ट ट्रेंड के दुपट्टे और ये दुपट्टे किस ड्रेस के साथ पहनने चाहिए ये बता देते हैं।
सास बहू family guru में हम बात करेंगे दुपट्टा के बारे में और कौन सा दुपट्टा कौन से टाइप के कपड़ों पे सूट करेगा ये भी हम बताएंगे। हम आए हैं शांति हस्तकला स्टोर में और हमारे साथ है चिदेश्वरी जी।
दुपट्टे जो हम लोग बनाते हैं ये कॉटन के मटेरियल के हैं, इसलिए समर के लिए एकदम लाजवाब हैं। ये कई दुपट्टे हैं जो ड्रेसी हैं। अगर ये दुपट्टा एक ले लिया और हमने प्लेन ड्रेस पहनी तो भी आप you are sorted for a wedding. ये बांधनी है जो एक ट्रेडिशनल आर्ट है ऑफ टाई एंड डाई, और फिर उसके ऊपर हमने लेसेस लगा के इसको एलेबोरेटली ड्रेसअप किया है, so that for any function it's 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 beautiful. इसके अंदर इतने कलर्स हैं कि तुम किसी के साथ भी इसको मैच कर सकते हो। You know like I am wearing a long skirt and फिर उसके ऊपर तुमने कुर्ती पहन ली और फिर ये एक दुपट्टा जैसे मैंने ले लिया है। I am ready for any function. तो ये सिंपल दुपट्टे हैं जिन पे चिंदी का काम किया गया है। ये भी मल्टीपल कलर्स हैं, तो कोई भी कलर के साथ तुम ये दुपट्टा ले सकते हो। जैसे एक येलो ड्रेस के साथ, पिंक ड्रेस के साथ, ब्लू ड्रेस के साथ एंड ग्रे ड्रेस के साथ। So there are so many colours कि ऐसा कोई हमें वो प्रॉब्लम नहीं होगी इसको किसी भी कलर के साथ मैच करने के लिए। ये देखिए, ये हर एक दुपट्टा ऐसे है और ये कॉटन दुपट्टे हैं जो गर्मियों के लिए एकदम ही ब्यूटीफुल हैं। अच्छा, ये दुपट्टा भी जो मैंने अभी पहना है इट्स अ कॉटन दुपट्टा और इसके ऊपर भी हमने ऐसे लेस का काम किया है which makes it look so pretty.
अगर आप देखो तो मेरी ये ड्रेस के साथ एकदम ब्यूटीफुली ब्लेंड हो जाता है and still looks beautiful and still not hot.
Beautiful and
Slip भी हो जाते हैं, जैसे तुमने पहना वो घड़ी घड़ी स्लिप होता है, ये ऐसे स्लिप नहीं होगा, जिधर तुमने लगाया वैसा लगा रहेगा, जचा रहेगा एंड लुक्स ब्यूटीफुल। ये दुपट्टे हमारे आर वेरी मिनिमल. ये इसके ऊपर एक्चुअली जो चिंदी का काम किया गया है उसमें गांव की बहुत सारी औरतों का कंट्रीब्यूशन है, तो वो लोग हर एक जन ये बनाती हैं, फिर कोई इसको लगाता है, कोई इसको सॉर्ट आउट करता है, तो ऐसे ये एक दुपट्टे पे बहुत औरतों का कंट्रीब्यूशन हो जाता है और ये दुपट्टे ट्रेंडी लगते हैं और सुंदर लगते हैं। तो ये खाली चौदह सौ रुपये का दुपट्टा है, इसके ऊपर काफ़ी मेहनत है। ये वाला भी है, जैसे इसके ऊपर ये बॉर्डर्स पे काम किया गया है, अठारह सौ रुपये।
काफ़ी रीजनेबल रेट है। स्टोर से काफ़ी अच्छे अच्छे वैरायटीज़ दुपट्टास हमें देखने का मौका मिला। Thank you so much.
जानते हैं आज का चौथा महा उपाय, आपके बच्चों की पढ़ाई से जुड़ा हुआ। क्या पढ़ाई में सफलता नहीं मिल रही है आपको? ऐसे में पढ़ाई में सफलता के लिए मन लगाकर पढ़ाई करें। साथ ही आप ये उपाय भी कर सकते हैं। इस मंत्र का 108 बार जाप करें। गुरु ग्रह पढ़न गए रघुराई, अल्पकाल विद्या सब पाई। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। देखिए, जो आपकी गाल हैं ये मंगल का प्रतीक है और जो होंठ हैं ये शुक्र का। जब ये दोनों पिंक कलर लिए हुए होते हैं तो आपका शुक्र और मंगल स्ट्रांग होता है, जिससे अनबीटेबल आपकी अट्रैक्शन होती है। ऐसे में गुलाब की पंखुड़ी को आधे बूंद कोकोनट ऑयल या देसी घी के साथ मसलकर गाल पर और होठों पर लगाते हैं तो आपकी अट्रैक्शन दिन दुगनी रात चौगनी बढ़ने लग जाती है। फेसबुक पर अंकित ने अपनी प्रॉब्लम हमारे साथ में शेयर की है। अंकित चौहान का ये कहना है कि उनकी जो लव मैरिज है वो ये करना चाहते हैं, पर उनकी फैमिली, उनकी मदर लव मैरिज के अगेंस्ट हैं, रेडी नहीं हो रही है। उपाय जानना चाहते हैं। मंडे के दिन अपनी मदर को कोई गिफ्ट देकर उनसे बात करें, आपकी कन्विंसिंग पावर बेटर होगी। और साथ साथ चंद्रमा को हर दिन अर्घ दें शुक्ल पक्ष के पंद्रह दिन, यानी कि वैक्सिंग पीरियड ऑफ मून, जब मून बढ़ता है तो डेली उसको अर्घ दें, दो बूंद दूध का देना है और फिर एक महीने बाद अपनी मदर से बात करें, ज़रूर कोई ना कोई हल निकलेगा। एंटरटेनमेंट की बात हम बाद में करेंगे, पहले आपके कल को संवारते हैं। क्या करें अपनी राशि के हिसाब से जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग कल किसी की भी चुगली बिल्कुल ना करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका कल के दिन 65%। वृषभ राशि के लोग शाम को हनुमान मंदिर जरूर जाएं, किस्मत साथ दे रही है आपका 67%। मिथुन राशि के लोग चमड़े के सामान का प्रयोग ना करें, भाग्य साथ दे रहा है आपका 68%। कर्क राशि के लोग काले कपड़े अवॉइड कीजिए आप, किस्मत साथ दे रही है आपका 71%। सिंह राशि के लोग गरीबों को दाल दान करें, भाग्य साथ दे रहा है आपका 73 परसेंट। कन्या राशि के लोग, दिन में खूब पानी पीजिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 77 परसेंट। तुला राशि के लोग, घर से निकलते हुए इष्ट का नाम लीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 80 परसेंट। वृश्चिक राशि के लोग, गाड़ी ध्यान से चलाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका 64 परसेंट। धनु राशि के लोग, शनि देव को प्रणाम करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 69 परसेंट। मकर राशि के लोग, ज़्यादा पैसे खर्च ना करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 55 परसेंट। कुंभ राशि के लोग, ट्रैफिक नियमों का पालन करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 67 परसेंट। मीन राशि के लोग, काम में जल्दबाजी बिल्कुल ना करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 68 परसेंट। मैं आपसे गाल और ब्यूटी पर और बात करूं इससे पहले कुछ दिखाती हूं।
मैं एलोवेरा बहुत यूज़ करती हूँ um, सुबह में और रात को um, बस प्योर एलोवेरा लगाती हूँ स्किन पे। आईज आई क्रीम के लिए um, I use a product uh, that contains avocado um, and that's very very good. Um, so basically मैं बहुत मतलब मैं मेनली नेचुरल प्रोडक्ट्स यूज़ करती हूँ because I believe in that. Um, and yes, I make sure to not uh, keep makeup on my face on the days where I'm not working uh, because it's very important for the skin to breathe. Because it's so warm right now, it just opens up your pores even more. Um, so yeah, basically बस ये है. Um, थोड़ा वो रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हो, you know, they have a lot of these sprays जो आप uh, बस खाली स्प्रे कर सकते हो, you know, it's very uh, refreshing to the skin. And um, yeah, that's it. I make sure um, that I eat a lot of fruits um, and drink drink a lot of wa- water. Um, रोज़ तो मैं नारियल पानी पीती हूँ. Uh, that's the best actually. So yeah, that's that's what I do.
आइए जानते हैं आज का पांचवा महा उपाय। क्या नौकरी में प्रमोशन नहीं मिल रहा है आपको? ऐसे में मंगलवार और शनिवार को हनुमान जी को चोला चढ़ाएं।